Hello movie lovers, स्वागत है आपका आपके YouTube channel The Trigger Bollywood वाला पर और आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं request करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर लो और वीडियो पसंद आए तो like जरूर करना सो गाईज महाँ पर हम बात करने वाले हैं एक टमिल डिरेक्टर की जिनका नाम है लोकेश कनकराज, 36 एर के डिरेक्टर हैं लेकिन ब्रिलियन्ट है इन्होंने जादा मूवीज डिरेक्ट नहीं करी है लेकिन जितनी भी करी है सब रेकॉर्ड तोड पैसा चापी है और केवल कमर्शल सक्सेज नहीं है आप जब इनकी मूवी की स्टोरी देखेंगे जब आप इनका डिरेक्टर देखेंगे आप इनके फैन बन जाएंगे मैं आपको बताता हूँ इनकी कुछ मूवी के नाम 2019 में कैथी नाम की मूवी आई थी जी हाँ यह वही मूवी है जिससे रीमेक कर रहे हैं अजे देवगन भूला नाम से 2021 में इनकी मूवी आई थी विजय दा मास्टर आपको जी सिनेमा पर यह आए दिन आती भी दिखेगी और सच में बहुत क्लासी मूवी थी उसके बाद 2022 में इनकी मूवी रिलीज हुई विक्रम अब यहाँ पर हुआ क्या कि कैथी नाम की मूवी को विक्रम के साथ में इन्होंने थोड़ा सा कनेक्ट किया एंड फैन्स ने यहाँ पर लोकेश को एक नया नाम डेडिकेट किया और कहा आप बनाए लोकेश सिनेमेटिक यूनिवर्स याने LCU क्योंकि कैथी और विक्रम कनेक्टेट थी और यहाँ पर लोकेश कनकराज ने भी इस चीज़ को एकसेप्ट करते हुए फैन्स को कहा कि जी ह हम LCU फॉर्म करेंगे जैसे यश्राज का स्पाई उनिवर्स है, मारबल्स का एवेंजर उनिवर्स है, साउथ इंडस्ट्री के अंदर भी सिनेमेटिक उनिवर्स बनने वाला है और यहाँ पर लोग या फैन्स ये वेट कर रहे थे कि कब लोकेश कनकराज कैथी टू और वि विक्रम तो विक्रम है नहीं सौरी लोकेश तो लोकेश है उन्होंने कहा कि ना तो आएगी कैथी टू ना तो आएगी विक्रम टू अब आएगी थलपती विजय की 67th मूवी लियो ब्लडी सूइट के नाम से अब यहाँ पर फैन्स के अंदर तो मतलब तमिल फैन्स के अंडिया में वो कौन से ट्रेलर है जिनमें मैक्सिमम लाइक्स है थलपती विजय की सारी मूवी के नाम आएगे तो थलपती विजय का क्रेस तो अलगी लेवल पर है और यह उनकी 67th मूवी है अब इस मूवी का जब प्रोमो मेरे सामने आया तो जीनियस इसी को कहा जाता है लोकेश एक प्योर जीनियस डिरेक्टर क्यों है मैं आपको बताता हूँ उनका जब मूवी का प्रोमो आता है उनकी मूवी उससे बिलकुल अलग होती है जैसे विकरम के अंदर हुआ यहाँ पर भी लियो का जब प्रोमो आया तो उसमें थलपती विजय दो अलग-अलग का उनकी तरफ बहुत सारी गाडियां चलके आ रही होती है बहुत ब्यूटिफुल सी लोकेशन में उनका घर होता है और दूसरी तरफ एक साप उनकी तरफ चलके आ रहा होता है साप जैसे एक ट्रैप में फसता है वो ट्रैप बंद होता है और साप की गरदन कट के अलग हो ज पंचाया गया है और उनका डायलोग ब्लडी स्वीट मज़ा आने वाला है तो टेक्निकली मेरे हिसाब से तो ये मूवी केवल तमिल जोन में 100 करोड का बिजनेस तो पार करी जाएगी और जब ये पैन इंडिया लेवल पर रिलीज होगी तो क्योंकि कैथी और विकरम के अच् सकती है खेर ये सब तो इस साल मूवी ऑक्टोबर में रिलीज होने वाली है देखते हैं इसके बारे में कि किस तरीके से ये मूवी काम करेगी कैसा इसका ट्रेलर आएगा लेकिन मेरे हिसाब से तो ये रेकॉर्ड तोडने वाली हो और इसका कॉंटेंट भी बहुत शांदा होने वाला है खेर वीडियो कैसा लगा आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइए वीडियो को जादा जादा शेयर कीजिए मिलता हम आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए बाबाए टाटा टेक केर कीप वाचिंग गाइस